हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं HP LaserJet 1020 Plus printer के ड्राइवर को, वो भी हमारे Windows 11 के पीसी या फिर लैपटॉप में। बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही सिंपल तरीका है। तो चलिए अपने वीडियो की ओर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे। यहाँ पे मैंने दो लिंक लेके रखी है, एक है मेगा की, दूसरी है Google Drive की। आप किसी भी लिंक को जाइए, मैं यहाँ पे मेगा की लिंक को जा रहा हूँ। मेगा की साइट को जाने के बाद यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन होगा, तो यहाँ पे जाएंगे डाउनलोड में, यहाँ पे डाउनलोड एज ए ZIP के ऊपर हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। कुछ ही सेकंड्स में ये कंप्लीट हो जाएगा, तब तक आप जरा वेट कीजिए। तो हमारा डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। ऊपर में जाएंगे, डाउनलोड्स के अंदर देखिए यहाँ पे शो इन अ फोल्डर होगा, शो इन फोल्डर के ऊपर क्लिक करेंगे, इसे मिनिमाइज कर लेंगे। तो ये जो ZIP फाइल है इसे ड्रैग करके डेस्कटॉप के ऊपर लाएंगे और इसे क्लोज कर लेंगे। अब हम इस ZIP फाइल को अनजिप करेंगे, राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक्सट्रैक्ट ऑल होगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, या फिर शो मोर ऑप्शंस में जाके यहाँ पे देखिए Extract Files होगा, Extract Files को क्लिक करेंगे, ओके के ऊपर क्लिक करेंगे, दोनों सेम है। उसके बाद एक फोल्डर क्रिएट होगा, उसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे, इसके अंदर एक फाइल है उसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमारे सारे सेटअप के फाइल है। तो अब हम इसे क्लोज करेंगे और हम इसे manually इंस्टॉल करने वाले। बहुत सिंपल तरीका होता है manually इंस्टॉल करना। स्टार्ट में जाएंगे और यहाँ पे हमें टाइप करना है printer and scanner, printer and scanner, printers and scanners को क्लिक करना है। यहाँ पे प्रिंटर्स एंड स्कैनर टाइप करके तो हमारे सामने प्रिंटर्स एंड स्कैनर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें आएगा ऐड अ प्रिंटर और स्कैनर, प्रिंटर एंड स्कैनर्स में ऐड अ प्रिंटर्स और स्कैनर, यहाँ पे ऐड डिवाइस होगा, ऐड डिवाइस के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ये रिफ्रेश के लिए जाएगा और एक नया ऑप्शन हमारे सामने कुछ ही सेकंड में आ जाएगा, the printer that I want isn't listed. तो यहाँ पे ऐड manually होगा, तो ऐड manually के ऊपर हमें क्लिक कर देना है, इसे मिनिमाइज कर देना है। तो यहाँ पे ऐड प्रिंटर के अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। हमें जाना है लास्ट ऑप्शन को, ऐड अ लोकल प्रिंटर और network printer with manual settings, इसे सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट के ऊपर जाना है, यहाँ पे पोर्ट मिलेगा, पोर्ट ही इस सारे इंस्टॉलेशन का मेन पार्ट है। तो यहाँ पे जाएंगे और अगर आपको मिलता है HP printer, HP printer device, HP का कुछ भी मिलता है तो उससे सेलेक्ट करना है, नहीं मिलता तब घबराइए मत। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा USB, USB zero zero one, zero zero two, zero zero three, zero zero four, कौन सा भी यूएसबी होगा इसे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें नेक्स्ट को जाना है, यहाँ पे हमें have डिस्क को क्लिक करना है, ब्राउज को क्लिक करना है। यहाँ पे हमारे ड्राइवर्स डेस्कटॉप में है तो डेस्कटॉप में जाना है, हमारा जो कोई भी न्यूली क्रिएटेड फोल्डर होगा उसको डबल क्लिक कर देना है। इसके अंदर एक फोल्डर होगा उसको डबल क्लिक करना है। यहाँ पे ही हमारे ड्राइवर से ये एटोरन और ये दूसरी फाइल है, किसी को भी क्लिक कर देना है, उसे सेलेक्ट करना है, ओपन कर देना है।
ओके कर देना है। यहाँ पे हमारे सारे ड्राइवर्स है, तो हम चाहते हैं HP LaserJet 1020, तो 1020 को हमें सेलेक्ट करना है, नेक्स्ट को जाना है। यहाँ पे हमारा प्रिंटर का नाम आएगा, आप कोई भी नाम दे सकते हैं, मैं यही नाम दूंगा। उसके बाद आप चाहे तो यहाँ पे प्लस डाल सकते हैं और उसके बाद हम नेक्स्ट को जाएंगे। यहाँ पे ये प्रिंटर इंस्टॉल हो रहा है, इसको कुछ समय लगेगा, हो चुका है, देखिए कुछ ही सेकंड लगे। उसके बाद अगर आप इसे नेटवर्क में शेयर करना चाहते हो तो नीचे का ऑप्शन, और अगर आप इसे नहीं शेयर करना चाहते नेटवर्क में तो do not share this printer. उसके बाद नेक्स्ट को जाना है। अगर आप प्रिंटर टेस्ट पेज निकालना चाहते हो तो प्रिंटर टेस्ट पेज के ऊपर क्लिक करना है या फिर फिनिश के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद स्टार्ट में जाना है, पावर में जाना है, इस मशीन को रिस्टार्ट करना है। रिस्टार्ट करना बहुत ही ज़्यादा आईएमपी है। रिस्टार्ट होने के बाद हमें चेक करना है हमारा प्रिंटर प्रॉपरली इंस्टॉल है या नहीं। उसके लिए हमें जाना है स्टार्ट में और प्रिंटर एंड स्कैनर टाइप करना है। फिर से एक बार प्रिंटर एंड स्कैनर्स के ऊपर क्लिक कर देना है तो प्रिंटर्स एंड स्कैनर्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमारा printer HP LaserJet 1020 plus, ये जो प्रिंटर है ये प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुका है हमारे Windows 11 के पीसी या फिर लैपटॉप में। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।